हेलो गाइस, स्वागत है एक और मार्केट वीडियो में। जानेंगे Nifty, bank Nifty and mid cap Nifty कल मंडे के लिए। ये हफ्ता था बहुत ही बहुत ही वोलेटाइल एंड मार्केट ने फॉल नहीं दिखाया। मार्केट जहाँ पे है वहीं पे टिका हुआ है, ऑल टाइम हाई पे क्लोज हुआ है। वीकली चार्ट, बीजेपी जीत गई, एनडीए जीत गई एंड ये आपका मार्केट स्ट्रक्चर है जो अगर ऑल टाइम हाई के आसपास क्लोजिंग है तो बुलिश बोलेंगे, चाहे आप बैंक निफ्टी को देखें या फिर आप निफ्टी को देखें। सो वीकली क्लोजिंग हुई है ऑल टाइम हाई पे and this is a good sign, हम पॉजिटिव रहेंगे। अगर मिड कैप निफ्टी को भी देखते हैं तो ऑल टाइम हाई पे क्लोज हुआ है एंड वोलेटाइल था week, Monday, Tuesday, Wednesday, but आपको यहाँ पे एक पॉजिटिव कैंडल दिख रहा है, मतलब मार्केट ऊपर का ऊपर ही है। ये वीकली चार्ट है। सो, कल मंडे के लिए क्या प्लान या फिर इस हफ्ते के लिए क्या प्लान होना चाहिए? सिंपल सा प्लान होना चाहिए कि हम बुलिश ही रहेंगे। बाई ऑन डिप्स का व्यू होगा, सी साइड जब भी आपको रिस्क रिवॉर्ड मिले I think by side की तरफ जाना चाहिए। और अगर सेलिंग साइड का सेटअप बनता भी, लेट से डेटा, अगर आप डेटा देखेंगे तो बुलिश राइट 1.1 के ऊपर है put call ratio and F I Is ने बाइंग किया है। सो आपको हर तरीके से बुलिश सिग्नल मिल रहा है, बाई ऑन डिप्स का सिग्नल मिल रहा है। सो जब भी बाजार गिरेगा आपको कॉल का ऑप्शन गिरेगा, आपको कॉल बाई करना है। अगर पुट का ऑप्शन जाता है तो पुट आपको सेल करना है with risk reward, right. So ये मार्केट स्ट्रक्चर है, आप इसको डेली चार्ट आप DHAN यूज़ कर सकते हैं, बेस्ट चार्टिंग प्लेटफॉर्म है, भले आप इससे trading करें या ना करें, बट चार्ट्स के लिए I think one of the best platforms है। यहाँ पे आपको सेंसेक्स का भी रियल टाइम चार्ट मिलता है जो आपको trading व्यू भी नहीं मिलेगा, तो आप इसमें अकाउंट खोल सकते हैं फॉर एब्सोल्युटली फ्री एंड आपको फ्री का कोर्स भी मिलेगा। आपको टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लेना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। और अभी मैं थोड़ा सा सेटअप पे काम कर रहा हूँ, राइट, थोड़ा सा टाइम लगेगा, तब आपको अच्छे से लाइव स्ट्रीम दिखेगा। कल भी हम लाइव स्ट्रीम करेंगे, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है मैकबुक से। ओके, सो यहाँ पे अगर आप देखेंगे सो बाज़ार नीचे गिरता है, यहाँ पे सपोर्ट है 23,000 का। जब तक ये 23,000 के ऊपर है I think bullish है। सो जब तक आपको ये 23,000 ब्रेक होता हुआ नहीं ब्रेक होता हुआ नहीं दिख रहा है तब तक आपको बुलिश ही रहना है, ज़्यादा बेरिश नहीं होना है एंड आपको कॉल साइड ही स्कैल्पिंग या फिर trading करना चाहिए। बैंक निफ्टी का देखेंगे तो अगेन forty nine thousand, forty nine thousand का वैसा सपोर्ट मानेंगे, वहाँ से दो बार बाउंस किया है। सो 49,000 हमारा बेस है यहाँ पे। अगर आप डेटा देखेंगे पुट वाई कहाँ पे है, नीचे ही होगा, right. So okay, forty nine five hundred and forty nine thousand. So जब तक ये 500 के ऊपर है आपको बुलिश रहना है। आप ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं स्कैल्पिंग सिग्नल्स के लिए, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, उसको भी आप कुंदन टेन से अगर आपको पसंद आता है फाइव डेज ट्रायल तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा मैंने ट्राई किया, मैंने खुद के पैसे रिस्क लिए हैं एंड मुझे काफ़ी पसंद आया है। आपको अगर पंद्रह पॉइंट का एसएल मिल रहा है, हमेशा रिस्क पे फोकस कीजिए कि रिस्क कितना है एंड रिवॉर्ड कितना है। सो, अगर मुझे फिफ्टीन पॉइंट्स का एसएल मिल रहा है तो आई थिंक काफ़ी अच्छा है। उसको भी हम कल लाइव स्ट्रीम में ज़रूर देखेंगे। मिड कैप ये थोड़ा सा मेच्योर इंडेक्स नहीं है बट यहाँ पे आपको 600 पे सपोर्ट नज़र आएगा अगर आप मिड कैप को देखेंगे तो। मे बी आप बैंक निफ्टी में ज़्यादा रहें, मिड कैप में उतना लिक्विडिटी नहीं होती, पता नहीं कब थोड़ा सा मेच्योर होगा बट उतना लिक्विडिटी नहीं होती है। So seven thousand seven hundred and six hundred support है। सो बाज़ार बुलिश है, राइट? बाज़ार आपको यहाँ पे बिल्कुल बुलिश, एफ I S का डेटा बुलिश है तो बुलिश रहिए। कोई भी अगर बेरिश का सिग्नल मिलता है तो आपको बताया जाएगा टेलीग्राम पे कि डेटा टर्न हो रहा है या फिर कुछ भी हो रहा है, वॉल्यूम आ रहा है। ग्लोबल मार्केट ग्लोबल मार्केट पे भी डिपेंड करेगा क्या होता है। सो ग्लोबल मार्केट भी आप देख सकते हैं सुबह सुबह, राइट ना ग्लोबल मार्केट फ्लैट है तो कोई ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। आई होप कि आपका म्यूचुअल फंड्स का पोर्टफोलियो ऑल टाइम हाई पे होगा, क्योंकि मेरा तो है एंड स्टॉक का पोर्टफोलियो भी ग्रीन में है। सो, ये दोस्तों video, thank you for watching and see you in the next video.